आज हम इस REVISION VIDEO CLASS में LESSON--11 को अगेन रिवाइज करेंगे। वीडियो 11 ए, इस वीडियो में हमने LESSON--11 का बेसिक इंट्रोडक्शन किया था। इसमें हमने बताया था आपको कि स्क्वायर मीन्स क्या होता है। तो square is the product of the numbers with itself. उसी नंबर्स की प्रोडक्ट उसी नंबर से करना स्क्वायर्स कहलाता है। जैसे टू के टू का स्क्वायर फोर होता है, टू टू जा फोर, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, कैसे सेवन सेवन जा, ऐसे टेन का हंड्रेड होता है, टेन की टेन से की, इस तरह से, ठीक है। तो ये स्क्वायर्स होता है। जैसे फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, एट का सिक्सटी फोर, क्यों एट की एट से की है, सिक्स की सिक्स करेंगे थर्टी सिक्स, इस तरह से, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं बेसिक इंट्रोडक्शन की बात कर रहे हैं स्क्वायर की अभी। तो क्या होता है इसमें इवन नंबर्स, अगर इवन नंबर्स का करेंगे स्क्वायर तो इवन नंबर्स ही होता है। जैसे फोर का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटीन होता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, तो फोर भी इवन नंबर्स है, सिक्सटीन भी इवन नंबर्स है। एट का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी फोर होता है, तो एट भी इवन नंबर्स है और सिक्सटी फोर भी इवन नंबर्स है। तो, तो कहने का मीन्स ये है कि किसी भी इवन नंबर्स का स्क्वायर स्क्वायर ही कहलाता है। जिससे फोर भी, फोर और सिक्सटीन दोनों ही इवन नंबर्स हैं, इस तरह से। Square of odd numbers are always odd, किसी भी ऑड नंबर के करते हैं स्क्वायर तो ऑड नंबर ही आता है। जैसे थ्री भी ऑड नंबर है, नाइन भी ऑड नंबर है, फाइव भी ऑड नंबर है, ट्वेंटी फाइव भी ऑड नंबर है, इस तरह से, ठीक है। और एक बात और, जैसे ट्वेंटी की ट्वेंटी से की तो यहाँ टू जीरो है तो टू जीरो आप ऐड कर देंगे और टू टू ज़ा फोर, इस तरह से। ट्वेल्व की ट्वेल्व से करेंगे कितना आएगा, वन हंड्रेड फोर्टी फोर, और वन टू जीरो है ना यहाँ पर तो टू जीरो ऐड कर देंगे, इस तरह से, ठीक है। उसके बाद हमने वीडियो, वीडियो इलेवन सी की थी, इसमें क्यूब्स बताए थे हमने, क्यूब्स क्या होते हैं। तो वीडियो इलेवन सी में क्यूब्स मीन्स बताया था हमने, जैसे हमने वीडियो इलेवन ए में बताया है। तो क्यों होता, क्या होता है, when any number is multiplied by itself three times, उसमें टू टाइम्स हो रहा था, इसमें three times, we get its cube, तो हमको क्यूब मिलता है। जैसे टू का क्यूब कितना होता है, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, इस तरह से। ऐसी बात करते हैं थ्री की क्यूब की, तो थ्री की मल्टीप्लाई थ्री टाइम्स कर दो, फोर की फोर टाइम्स, फोर की थ्री टाइम्स कर दो, सिक्स की थ्री टाइम्स, किसी नंबर की multiply itself three times is called cube. Clear? तो इस तरह से ये है। तो हमने आपको बताया था square and cube of numbers from one to fifteen, एक से लेकर पंद्रह तक के स्क्वायर और क्यूब बताए थे। तो स्क्वायर और क्यूब, स्क्वायर की बात करते हैं तो वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री का नाइन, फोर का सिक्सटीन, फाइव का ट्वेंटी फाइव, सिक्स का थर्टी सिक्स, सेवन का फोर्टी नाइन, एट का सिक्सटी फोर, नाइन का एट्टी वन, इस तरह से, ठीक है। यहाँ टू, टू टाइम्स है इसलिए पावर दो है, थ्री टू टाइम्स है इसलिए पावर टू है, फोर, फोर टू टाइम्स है इसलिए पावर टू है, फाइव टू टाइम्स है इसलिए पावर टू है। ये मल्टीप्लाई में टू टाइम्स है नंबर, तो इसलिए पावर यहाँ टू दिया है। इसे बोलते हैं एक्सपोनेंट फॉर्म। क्या बोलते हैं इसे? एक्सपोनेंट फॉर्म बोलते हैं।
अब हम बात करते हैं क्यूब की। तो क्यूब में हमने आपको क्या बताया था कि किसी भी नंबर्स की मल्टीप्लाई थ्री टाइम्स कर देते हैं। जैसे वन की वन टू थ्री टाइम्स की है, टू की वन टू थ्री टाइम्स की है, थ्री की वन टू थ्री टाइम्स की है, फोर की वन टू थ्री टाइम्स की है, इसी पावर थ्री थ्री सब में थ्री है। कोई भी यहाँ पर देखो नंबर्स जितने भी थ्री टाइम्स लिखे हैं, वन टू थ्री, इसलिए पावर थ्री है। फोर टाइम्स होते हैं, one two three four times होते हैं मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पावर फोर होती है सब में। तो थ्री टाइम्स है इसलिए थ्री टाइम्स है, इससे बोलते हैं एक्सपोनेंट फॉर्म, ठीक है। क्यूब्स यहाँ दिए हैं, जैसे four cube sixty four, five का वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, सिक्स का टू हंड्रेड सिक्सटीन, सेवन का थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, इस तरह से ये सब दिए हैं, ठीक है। तो फिर हमने आपको बताया था वीडियो इलेवन ई, इसमें हमने वीडियो इलेवन ई में एक्सरसाइज इलेवन का क्वेश्चन वन सॉल्व किया था। इसमें क्या रहते हैं कि आपको स्क्वायर निकालना था, सिंपल स्क्वायर आपको निकालना है। तो नाइन का स्क्वायर कितना होगा, द स्क्वायर ऑफ नाइन, तो नाइन की टू टाइम्स कर दो, नाइन नाइन या एट्टी वन, इस तरह से। सिक्सटी का तो सिक्सटी की सिक्सटी से कर दें, कितना हो गया, सिक्स की सिक्स की कितना हो गया थर्टी सिक्स, और टू जीरो है वन टू टू जीरो, तो टू जीरो ऐड कर देंगे इस तरह से, ठीक। तो क्वेश्चन सिंपल है। उसके बाद हमने वीडियो इलेवन एफ, इसमें हमने क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व किया था एक्सरसाइज इलेवन का। तो क्वेश्चंस क्या था इसमें कि फोर की फोर से करेंगे, इस तरह से क्वेश्चन था कि four multiply four minus three multiply three, तो फोर की फोर से की कितना सिक्सटीन होता है, फोर फोर से सिक्सटीन होता है, और थ्री की थ्री से की नाइन हो गया, सिक्सटीन में से नाइन गया सेवन बचा, इस तरह से सेवन की सेवन की फोर्टी नाइन, टू की टू से की फोर, फोर्टी नाइन और फोर फिफ्टी थ्री, सेवन की सेवन से की फोर्टी नाइन और थ्री की थ्री से की नाइन, फोर्टी नाइन में से नाइन गया कितना बचा फोर्टी, इस तरह से क्वेश्चन सिंपल है, ठीक है। उसके बाद हमने की थी वीडियो इलेवन जी, इसमें हमने क्या किया था, इसमें हमने किया था क्वेश्चन नंबर थ्री, एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थ्री किया था इसमें हमने, और इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या था, आपको क्यूब निकालना थे, क्या निकालना थे, क्यूब। हमने जिस तरह क्वेश्चन नंबर वन में हमने स्क्वायर से निकाले थे, इसमें क्यूब निकालना है। तो क्यूब ऑफ फोर्टी, फोर्टी क्यूब कितना होता है, फोर्टी मल्टीप्लाई फोर्टी मल्टीप्लाई फोर्टी, तो फोर्टी की फोर फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, ठीक है। उसके बाद one two three, three zero है तो थ्री जीरो आप यहाँ ऐसे ही ऐड कर दोगे, ऐसे ही ऐड कर देंगे, ठीक है। नाइन ए अजान, उसके बाद नाइन की, उसके बाद आपको निकलना है नाइन्टी की, ठीक है, नाइन्टी की, तो नाइन्टी की मल्टीप्लाई नाइन्टी से फिर नाइन्टी से, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से करेंगे आप, ठीक है। तो नाइन का क्यूब कितना होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, और थ्री जीरो है one two three, three zero आप इस तरह से ऐसे ही ऐड कर देंगे, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चंस करना थे।
उसके बाद हमने कराए थे एक्स्ट्रा क्वेश्चन। तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन में हमने स्क्वायर्स और क्यूब्स दिए थे आपको। तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन में क्या दिया था हमने, स्क्वायर्स और क्यूब्स दिए थे। तो जैसे फिफ्टी का स्क्वायर तो फिफ्टी की फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दो इस तरह से, ठीक है। एट्टी का कर दिया तो एट्टी के एट्टी से की कितना गया, एट्टी का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर और टू जीरो है तो टू जीरो इस तरह से। और फिफ्टी का क्यूब कितना हो गया, फिफ्टी का क्यूब तो फिफ्टी का क्यूब क्या करेंगे, फिफ्टी की फिफ्टी से की, ठीक है, फिफ फाइव की फाइव से की ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव की फाइव से की one hundred twenty five, one two three three zero आप ऐसे ही ऐड कर देंगे इस तरह से क्यूब में, इस तरह से, ठीक है। फिर हमने क्वेश्चन नंबर टू दिया था आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन में, तो ये क्वेश्चन नंबर टू की तरह था। सेवन का आपको इसको क्यूब निकालना है तो थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री होता है, फाइव का क्यूब होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इन दोनों को ऐड किया फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर इस तरह से। इस तरह से इसका हमने इसका पार्ट नंबर सेकंड सॉल्व किया था, ठीक है। फिर हमने ये क्वेश्चंस आपको होमवर्क में दिए थे करने के लिए, तो ये क्वेश्चंस आपने किए भी और काफ़ी स्टूडेंट्स ने इसको किए। तो I hope, मुझे पता, मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा अच्छे से वीडियो आज का। तो आप लोग अच्छे से पढ़िए और LESSON--11 को रिवाइज़ करें आप सब लोग। अगर आपको क्वेश्चंस कोई बनता है तो मुझसे पूछें, कोई डाउट बनता है तो मुझसे पूछें, पुटअप करें मुझसे आप, ठीक। और रिवाइज़ करते चलिए। आज हमने LESSON--11 को रिवाइज़ किया, ठीक है। तो जितने भी लेसन मैंने करा दिए हैं उनको वन बाई वन रिवाइज़ करते चलें। कोई क्वेश्चंस हो, कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछते चलें, ठीक। और दिवाली के आसपास आपके एग्ज़ाम भी होने वाले हैं, तो अब हम यही है कि रिवाइज़ करेंगे आपको, ठीक है। कोई भी न्यू लेसन्स स्टार्ट कराने को नहीं है अभी हम, अभी हम ओनली रिवाइज़ करेंगे आपको। और जो वर्क, जो स्टूडेंट्स का वर्क कंप्लीट नहीं है वो अपने स्टूडेंट्स अपना वर्क भी कंप्लीट करते जाएं, अनकम्प्लीट वर्क को वर्क कंप्लीट करते जाएं और समझते जाएं यह है क्या। एक चीज़ और, वीडियोस को देखें, पहले वीडियोस को देखें, समझें, तब नोट करें। डायरेक्ट नोट नहीं करना है आपको। मैं एक बार नहीं, दस बार नहीं, सौ बार कह चुका हूँ ये बात, आपको समझना है पहले, ठीक है। तो अच्छे से समझिए, पढ़िए और कोई डाउट हो तो मुझे बताइए, ठीक। तो आज की वीडियो यहीं तक। Thank you, bye.